छत्तीसगढसामान्यज्ञान। छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास का यह सातवां सीरीज है। इसमें अध्ययन करेंगे सातवाहन काल। सातवाहन वंशों ने छत्तीसगढ़ में शासन किया था, उससे जुड़े तथ्यों के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। छत्तीसगढ़ में अर्थात दक्षिण कोसल में सातवाहन वंश ने 200 ईसा पूर्व से 60 ईसा पूर्व तक शासन किया था। इस वंश की स्थापना जो है सिमुक नामक व्यक्ति द्वारा किया गया था और इस वंश का सबसे प्रतापी शासक हुआ अपीलक। अपीलक का ही जो है छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा मुद्राएं प्राप्त हुई है। सातवाहन वंश का अंतिम शासक है पुलुमावी। आपको कोई भी वंश का सामान्यतः संस्थापक, अंतिम और प्रतापी, इसके अलावा आपको राजधानी भी पता होना चाहिए। इस वंश की राजधानी थी प्रतिष्ठान, जो कि महाराष्ट्र में था। सातवाहन वंश की राजधानी प्रतिष्ठान थी, लेकिन छत्तीसगढ़ जो है महाराष्ट्र जो सातवाहन शासन क्षेत्र में आता था। लेकिन सातवाहन वंश की आरंभिक राजधानी अमरावती थी। ये अमरावती जो वर्तमान में आंध्र प्रदेश का राजधानी प्रस्तावित है, ये वही अमरावती है, लेकिन महाराष्ट्र में भी एक अमरावती स्थित है। सातवाहन काल से अनेक साक्ष्य जो है छत्तीसगढ़ में प्राप्त हुए हैं। उन साक्ष्य को जो है इसमें देखेंगे। इसमें पहला है बालपुर, और बालपुर जो है रायगढ़ जिला में स्थित है। इसके अलावा मल्हार जो कि बिलासपुर में स्थित है। सातवाहन राजा अपीलक की मुद्राएं यहाँ से प्राप्त हुई हैं। बिलासपुर, रायगढ़, बिलासपुर के मल्हार और रायगढ़ के बालपुर से अपीलक की मुद्राएं। इसके अलावा बिलासपुर के चकरबेड़ा से सातवाहन कालीन रोम की स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त हुई है। यदि बिलासपुर मैप में कहाँ है ये आपको इसमें देखते हैं, मैप में कहाँ है बिलासपुर।
ये है छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ में जो मैंने लाल रंग का ये जिला हाईलाइट किया है ये है रायगढ़, और रायगढ़ के बालपुर से ही सातवाहन वंश के अवशेष मिले हैं। ये है रायगढ़ जिला, आप देख सकते हैं ये छत्तीसगढ़ के उत्तर पूर्व में स्थित है। मैंने लाल रंग से हाईलाइट कर दिया है और ये रायगढ़ जिला का विस्तृत चित्र है। यहाँ के बालपुर से सातवाहन वंश की मुद्राएं जो है प्राप्त हुई है, वो भी राजा अपिलक की मुद्राएं यहाँ से प्राप्त हुई है। इसके अलावा देखते हैं बिलासपुर जिला किधर स्थित है मैप में। ये जो लाल रंग से मैंने हाईलाइट किया है ये है बिलासपुर जिला। बिलासपुर जिला के मल्हार से राजा अपिलक की मुद्राएं प्राप्त हुई है। ये है बिलासपुर जिला का बड़ा चित्र, आप देख सकते हैं। और ये बिलासपुर के जो नज़दीक ही है चकरबेड़ा, और ये नीचे साइड यहाँ बलौदा बाजार और जांजगीर चांपा के बीच में यहाँ मल्हार है। मल्हार बिलासपुर का ऐतिहासिक नगर है और चकरबेड़ा में लोम की स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त हुई। आप मैप से देख सकते हैं कहाँ पर है, और मैप से जो है याद करने का तरीका अच्छा रहता है और पढ़ाई भी अच्छा होता है। इससे अन्य क्वेश्चन भी रिपीटेड होते हैं। आप मैप को जो है बार-बार अध्ययन करें। जानते हैं और अवशेष के बारे में। गुंजी का अभिलेख में सातवाहन राजा कुमार वदश्री का उल्लेख है, और ये गुंजी नामक स्थान जो है छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में स्थित है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण अवशेष है किरारी का काष्ठ स्तंभ। आपने ये जो है बहुत बार सुना होगा, गुंजी का शिलालेख और किरारी का काष्ठ स्तंभ, ये दोनों क्वेश्चन जो है अधिक पूछे जाते हैं। आपको ये दोनों क्वेश्चन हाईलाइटेड क्वेश्चन है, याद रहना चाहिए। इसका संबंध सातवाहन वंश से है। किरारी के काष्ठ स्तंभ की खोज सन 1921 में की गई थी और इसे सुरक्षित गुरु सॉरी महंत घासीदास संग्रहालय रायपुर में सुरक्षित रखा गया है इस अवशेष को। सातवाहन चित्रकला का प्रतीक है किरारी का काष्ठ स्तंभ, और किरारी का काष्ठ स्तंभ भी जांजगीर चांपा जिला में ही स्थित है। इसके अलावा बूढ़ीखार कोरबा से पाषाण से निर्मित लेखायुक्त प्रतिमा प्राप्त हुआ है। मल्हार से ही सातवाहन कालीन मिट्टी के मुहरे प्राप्त हुआ है। हमने मैप में देखा रायगढ़ जिला और बिलासपुर जिला। इसके बाद आपको जांजगीर चांपा में बताते हैं ये जांजगीर चांपा मैप में कहाँ स्थित है।
यह है छत्तीसगढ़ का मानचित्र। यहाँ पर मैंने हाईलाइट किया है, यह है जांजगीर चांपा जिला। यदि विस्तृत देखे, देखे तो ये जांजगीर चांपा जिला है और जांजगीर चांपा मुख्यालय से कुछ दूरी पर शक्ति है और शक्ति के आसपास ही स्थित है किरारी का काष्ठ स्तंभ और गुंजी का शिलालेख। और जानते हैं सातवाहन काल से अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। सातवाहन काल के तांबे के आयताकार सिक्के प्राप्त हुए हैं। ध्यान देंगे, सातवाहन काल के तांबे के आयताकार सिक्के प्राप्त हुए हैं जिस पर हाथी, स्त्री, नाग आदि का चित्रांकन था। जैसे अभी के सिक्के में धान की बाली, अशोक चक्र ऐसे छाप दिए जाते हैं, उसी तरह उस समय हाथी, स्त्री, नाग का चित्रण होता था। जानते हैं सातवाहन काल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में, जैसे सातवाहन शासक को दक्षिणापथ का स्वामी कहते थे। दक्षिणापथ कहने का छत्तीसगढ़ जो है भारत के मध्य में स्थित है और दक्षिण भाग में है, इसलिए दक्षिणा भाग कहा जाता, दक्षिणापथ कहा जाता है छत्तीसगढ़ को। यहाँ से दक्षिण कोसल से होकर उड़ीसा, कलिंग राज्य जाया जाता था, इसलिए सातवाहन शासनकाल को शासकों को दक्षिणापथ का स्वामी कहते थे। छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सा इस समय छत्तीसगढ़ के बगल में स्थित है, यदि आप मैप में देखें तो, और उड़ीसा स्थित है। छत्तीसगढ़ के कुछ भाग और उड़ीसा में खोरवेल का शासन था और खोरवेल वंश जो है जैन धर्म का अनुयायी था। मान्यता है कि इस समय दार्शनिक नागार्जुन छत्तीसगढ़ की यात्रा पर आए थे। इसकी जानकारी हमें ह्वेनसांग की यात्रा वृत्तांत सीयुकी से प्राप्त होती है। इसके अलावा दार्शनिक नागार्जुन ने जो है छत्तीसगढ़ में अर्थात दक्षिण कोसल या दक्षिणापथ में कुछ समय भी व्यतीत किया था। सातवाहन वंश जो है ब्राह्मण जाति के थे और सातवाहन वंश के लोगों द्वारा अश्वमेध और राजसूय यज्ञ करवाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इसमें सातवाहन काल से जितने भी प्रश्न या जानकारी है सभी को इसमें दी गई है। यदि जो जानकारी इसमें बच जाएगा या नया व्यापम या पीएससी द्वारा पूछा जाता है तो मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से अध्ययन कर सकते हैं। यदि आपने छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास के और वीडियो का अध्ययन नहीं किया है तो उसका भी अध्ययन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से अध्ययन कर सकते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें। यहाँ एक और क्वेश्चन छूट गया था, जैसे पांच मंजिला इमारत संघाराम बनाया गया था, इसका संबंध सातवाहन वंश से ही है। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पांच मंजिला इमारत संघाराम का संबंध किस वंश से है, तो आपको इसका आंसर लगाना था सातवाहन वंश से था पांच मंजिला इमारत संघाराम का। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब बटन के बगल में स्थित नोटिफिकेशन के बटन को भी दबा दें, जिससे इससे संबंधित वीडियो अपलोड की जाए तो आपको उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए।